जिले में सरकारी एंबुलेंस की पहले से ही कमी है, फिर भी सरकारी विभागों में कई एंबुलेंस खड़े खड़े कबाड़ हो गई हैं, जो मरीजों को एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाने में सक्षम थी। सरकारी विभागों में लापरवाही के चलते ऐसा ही एक मामला एसएन मेडिकल कॉलेज में सामने आया है, जहां कई एंबुलेंस सालों से खड़ी है और खड़े खड़े वहां खराब हो गई हैं।
पूरे प्रदेश में एंबुलेंस की सरकारी जो एंबुलेंस है उनकी कमी है। उनकी कमी के चलते जो निजी एंबुलेंस का लोगों को सहारा लेना पड़ता है और उसमें लोगों को काफ़ी आर्थिक बोझ पड़ता है। पर एसएन मेडिकल कॉलेज में आप देखें, मैं अपने कैमरामैन से कहूँ वो दिखाएँ, ये पीछे दो एंबुलेंस ये खड़ी हुई हैं और इनको खड़े खड़े लग रहा है इतना समय हो गया है कि इनकी जो टायरों की जो हवा है वो तक निकल चुकी है और स्थिति एंबुलेंस की ऐसी बन गई है कि जो किसी कार्य में लाने लायक नहीं है। पता नहीं कब से ये यहाँ पर सालों से, महीनों से ये खड़ी हुई हैं। साथ में एक पीछे एक वैन एंबुलेंस भी खड़ी हुई है और उसके पीछे एक, एक और एंबुलेंस, मतलब टोटल चार एंबुलेंस यहाँ पर खड़ी हुई हैं जो रख रखाव ना होने की वजह से, प्रयोग में ना आने की वजह से ख़राब हो गई हैं। मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि वो दूसरी तरफ दिखाएं कि इधर ये मेडिसिन विभाग के हम लोग बाहर खड़े हुए हैं और मेडिसिन विभाग के इस सब दूसरी साइड में आप देखें प्राइवेट एंबुलेंस का जमावड़ा यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। आप देखें कि दोनों साइड में ही एंबुलेंस, प्राइवेट एंबुलेंस खड़ी हुई हैं और लगातार इन्हीं एंबुलेंस के माध्यम से मरीज़ों को एक विभाग से दूसरे विभाग में शिफ्ट किया जाता है। चाहे जांच करने की कोई नौबत आए, सीटी अगर एमआरआई किसी को कराना है, अगर प्राइवेट में कराना है या फिर सरकारी में ही अगर कराने की ज़रूरत है मरीज़ को, तो इन्हीं एंबुलेंस के सहारे उनको ले आया जाता है और उसके लिए उनको अतिरिक्त पैसा देना पड़ता है। मैं मैं दोबारा कहूँगा, दिखाऊंगा इस साइड में जो जो सरकारी जो एंबुलेंस हैं, अब ये किस हालत में, जबकि सरकार दावा करती है कि हमारे पास पर्याप्त संसाधन है और जो साधन पर्याप्त संसाधन है वो भी मतलब सुचारू रूप से चालू है, पर ऐसा इन एम्बुलेंसों में नज़र नहीं आ रहा है। ये कंडम हो चुकी हैं, इनमें कभी भी कोई भी बड़ा हादसा हो चुका है। इससे पहले भी हमने सीएमओ कार्यालय में दिखाई थी, करीब आठ ऐसी एंबुलेंस थी जो बिल्कुल खड़े खड़े कबाड़ हो गई थी। अगर इनका ना दिया जाए तो सरकारी जो धन है उसका लगातार दुरुपयोग होने का मामला नज़र आ रहा है। कैमरामैन राहुल के साथ लक्ष्मीराज सिंह, Sea News Agra.